Hello and welcome to the World Wide Post. दोस्तों ये है हमारा प्यारा India, India that is Bharat. Well guys, Saudi Arabia और India को लेकर बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। Saudi Arabia Indian सिटीजन्स के लिए Free Visa देने वाला है। जी हाँ, ये बात Saudi की टूरिज्म अथॉरिटी ने खुद कंफर्म किया है। मैं इसको डिटेलली वीडियो के एंड में समझा दूंगा, लेकिन साटे 2024 का इसके साथ क्या लिंक है, ये क्या है, आगे मैं आपको सब इजीली एक्सप्लेन करूंगा। तो समझते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या यहाँ पर। Saudi Arabia के पास एक शानदार vision 2030 है, vision 2030 के नाम से, और इसका कोर फॉर्म टूरिज्म है। जी हाँ, Saudi Arabia को उम्मीद यह है कि 2030 तक बिजनेस, लीजर और रिलीजियन जैसे सेक्टर्स में India से करीब 7.5 मिलियन पीपल्स यानी कि 75 लाख Indian सिटीजन Saudi Arabia को विजिट करने आएंगे। मैं आपको इस साटे 2024 के बारे में पहले बोल लेता हूं, वरना वीडियो समझ में नहीं आएंगी। इस साटे 2024 में Saudi Arabia ने हाल ही में इसमें पार्टिसिपेट किया था, लेकिन सबसे पहले ये जान ले साटे 2024 क्या होता है। देखिए, इसका मतलब ये है साटे यानी South Asia Travel and Tourism Exchange. इसे Travel और टूरिज्म ट्रेड शो भी कहा जाता है। ये एक तरह का एग्जीबिशन है। ये एशिया का सबसे बड़ा Travel और टूरिस्ट एग्जीबिशन है जो 3 दिन के लिए कंडक्ट किया गया था India की राजधानी दिल्ली में, और अब इसमें रिसेंटली Saudi Arabia ने भी पार्टिसिपेट किया है। साटे को इन्फॉर्मा मार्केट ने ऑर्गेनाइज किया है। ये India की टूरिज्म Travel इंडस्ट्री को बदलने का मकसद रखता है। ये एक प्लेटफॉर्म है जहां Travel, टूरिज्म और हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री के बायर्स और प्रोफेशनल एक साथ आते हैं इस प्लेटफॉर्म पर। साथ ही नेशनल और स्टेट टूरिज्म बोर्ड्स भी इसमें शामिल होते हैं। अल हसन अल्दाबाग ये साटे 2024 के Saudi डेलीगेशन को लीड कर रहे थे। जब उनसे Saudi Arabia में Indian मार्केट के रोल के बारे में पूछा गया तो अल्दाबाग ने कहा कि India Saudi Arabia के लिए एक very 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 important market है। पिछले साल ही Saudi Arabia ने India से वेरियस सेक्टर पर एग्रीमेंट किया था, मीटिंग कई सारी हुई थी यहाँ पर। अल हसन अल्दाबाग इनके हिसाब से 2030 तक दुनिया एक नए Saudi Arabia को देखेगी जो crown prince Mohammed bin Salman जो एमबीएस के नाम से जाने जाते हैं, इनके लीडरशिप में होगा, जिसमें डेवलपमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर और टूरिज्म पर जोर दिया जाएगा। Saudi Arabia tourism में बदलाव के लिए ईस्ट की तरफ मोड़ कर रहा है और India उनके लिए एक बड़ा पार्टनर होने का इरादा रखता है, एक अहम हिस्सा है। यानी Saudi Arabia के हिसाब से ईस्ट के तरफ India एक अकेला देश है जो Saudi Arabia के मार्केट को बिलियंस ऑफ डॉलर्स में प्रॉफिट दे सकता है, क्योंकि India के पास पैसा भी है, पॉपुलेशन भी है, ताकत भी है, मैन पावर भी है।
Saudi Arabia India को एज अ इम्पॉर्टेंट पार्टनर के तौर पर देख रहा है। अल्दाबाग आगे कहते हैं, मैं मानता हूँ अगर आप अपने ऑब्जेक्टिव्स और एम्बिशंस को हिम्मत और सच्चाई से निभा रहे हैं, वो भी India जैसे कंट्री के साथ, तो Saudi Arabia को India के लोगों को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जब हम लोगों को और उनकी अलग अलग चीज़ों को समझ लेते हैं, जैसे India एक बड़ा मार्केट है जिसमें बहुत सारे सिटीज़ के साथ, बहुत सारे जियोग्राफिकल रीजन्स के साथ, बहुत सारे कल्चर्स, बहुत सारी लैंग्वेज और रिलीजन के साथ, जब Saudi Arabia ये सब समझ लेता है तब Saudi Arabia अलग अलग रीजन्स के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पसंदीदा ऑफर्स तैयार कर सकता है जब Indian सिटीजन Saudi Arabia को विजिट करने आएंगे। और ये भी है कि Saudi Arabia सच में India की मार्केट के लिए एक टॉप डेस्टिनेशन बन जाएगा आने वाले दिनों में। तो Saudi Arabia की दाद देनी पड़ेगी गाइस, पहले वो यहाँ पर अपने बेसिस को, बुनियाद को ही स्ट्रांग बनाकर आगे बढ़ रहा है। सब कुछ जो Saudi Arabia अभी कर रहा है वो उनके vision 2030 के अकॉर्डिंग है। अगर आप सोशल मीडिया पर जाएंगे, चाहे वो एक्स हो, इंस्टाग्राम हो या फेसबुक हो, आपको Saudi टूरिज्म के तरफ से स्पॉन्सर एड्स देखने को मिलेगी। Saudi Arabia vision 2030 की ये पब्लिसिटी बहुत ज़ोरदार है और बड़े पैमाने पे Saudi Arabia ये सब कर रहा है। इसलिए बेशक टूरिज्म Saudi Arabia के vision 2030 का बड़ा हिस्सा है और इसका बेस्ट एग्जाम्पल है neom सिटी, जिसे 2030 तक रेडी होकर एक्टिव होना है। Saudi Arabia ने India के बारे में अच्छी स्टडी की है और जिस तरह से Saudi Arabia ने India को समझा है, Saudi Arabia कामयाब भी हो सकता है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि Saudi Arabia के टूरिज्म विजन से सब कुछ एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ है, क्योंकि Saudi Arabia के vision 2030 के तीन पिलर आपको देखने को मिलेंगे। पहला पिलर एक वाइब्रेंट सोसाइटी है, दूसरा पिलर एक एम्बिशियस नेशन है और तीसरा पिलर एक थ्रिविंग इकोनॉमी है। आप देखेंगे कि टूरिज्म हर एक पिलर का हिस्सा है क्योंकि ये सब कुछ एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। वाइब्रेंट सोसाइटी का मतलब एक एंथुसियास्टिक सोसाइटी है जो एंजॉय करने में पसंद करता है, इंटरेस्ट रखता है, तो टूरिज्म इसके साथ कनेक्टेड है। दूसरा एम्बिशियस नेशन का मतलब यह है एक कंट्री जो अपने आप को इफेक्टिव, ट्रांसपेरेंट और अकाउंटेबल के साथ तैयार होता है किसी भी तरह की विजन या टारगेट को कंप्लीट करने के लिए, तो Saudi का टूरिज्म आपको इसके साथ कनेक्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। एक थ्रिविंग इकोनॉमी का मतलब एक ऐसी इकोनॉमी होती है जो एक्सपैंड करती है बहुत सारे सेक्टर्स में अलग अलग और अच्छे जॉब्स अपॉर्चुनिटी को प्रोवाइड करती है और एक स्ट्रॉन्ग एजुकेशन और वर्कफोर्स ट्रेनिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ अपने कस्टमर्स को हेल्प भी करती है और टूरिज्म को आप इसके साथ भी जोड़कर देख सकते हैं। तो ये तीनों जो चीज़ें हैं टूरिज्म के साथ कनेक्टेड है। अगर मैं वीज़ा की बात बोलूँ तो वीज़ा की प्रोविडेंस को एड्रेस करते हुए अल-दबाग ने कहा कि भारत की इंपॉर्टेंस को पहचानते हुए हमने Indian सिटीजन्स को Saudi तक पहुंचने को आसान कर दिया है। भारत में अभी के लिए Saudi Arabia के तरफ से 10 वीएफएस ऑफिसेस है, यानी कि वीज़ा फैसिलिटेशन सर्विसेज के ऑफिसेस है और हम इस साल और बढ़ाने की उम्मीद रखते हैं। और वो आगे कहते हैं कि Saudi Arabia ने एक स्टॉप ओवर प्रोग्राम को शुरू किया है, जिसमें होता यह है कि अगर कोई Indian सिटीजन Saudi एयरलाइन या Saudi Arabia की एक प्राइवेट लो कॉस्ट एयरलाइन फ्लाइनास के साथ Travel कर कर Saudi Arabia को आता है, उनके लिए 96 आवर्स का Free Visa दिया जाएगा। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि यूएस, यूके या शेंजन वीज़ा रखने वाले लोगों को ई वीज़ा या वीज़ा ऑन अराइवल का परमिशन भी दिया जाएगा। दोस्तों, साठे 2024 से इंडियन सिटीजन्स को बहुत फ़ायदा होने वाला है। स्पेशली ये फ़ायदा 2030 के neom सिटी के विजिट के टाइम देखा जाएगा। India और Saudi Arabia के डिप्लोमेटिक रिलेशंस बहुत पुराने हैं और साठे 2024 एक कॉम्प्रहेंसिव प्लेटफॉर्म है जो टूरिज्म और हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री के अंदर और बाहर के व्यूज़ को एक्सप्रेस और बोलने का मौका भी देता है। और साठे 2024 प्रोफेशनल्स के लिए कंप्लीटली तैयार किया गया प्लेटफॉर्म है। साथ ही नेशनल और स्टेट टूरिज्म बोर्ड, जिसे एन टी ओस एंड एस टी ओस भी कहा जाता है, ये साटे के साथ कोलैबोरेट हुए हैं, जुड़े हुए हैं, जो अपने आप में एक पॉजिटिव डिसीजन था। तो ये कुछ अपडेट्स थी जो मैंने आप तक लाया है। अगर इसके रिलेटेड कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करें, मैं आपको इसका जवाब दे दूंगा, साथ में हार्ट भी दे दूंगा। और अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखे तो इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching, thank you for hearing and I always say God bless you all.